शुक्ल जी पढ़ने लिखने में बहुत ज्यादा ही मेधावी थे, बुद्धिमान थे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी जो निबंध है उसको बहुत ही ऊंचाई पर पहुंचाया है। एक भाव जो है वो अनाथ और अबला पर दया के रूप में आता है और दूसरा भाव जो कि जिस अबला पर अत्याचार हो रहा है। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की हिंदी प्रवक्ता। मेरे फर्स्ट Semester B.CA के जितने भी विद्यार्थी हैं, आप सबका मेरी कक्षा में स्वागत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, जो इस Semester आपके लिए हिंदी निबंध साहित्य जो आपके लिए है, इसके अंतर्गत जो दूसरा पाठ है KRODH, इसी के बारे में आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे। पहले तो हम इस पाठ के जो निबंधकार हैं रामचंद्र शुक्ल, इनके बारे में संक्षिप्त में अब हम जानेंगे। रामचंद्र शुक्ल, इनका जो जन्म है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दल की स्थापना के पूर्व, इसे पहले स्थापना के पहले 1884 ईस्वी में 1884 में इनका जन्म हुआ था। इनका जन्म जो उत्तर प्रदेश के जो अगोना नामक एक गांव में हुआ था, उत्तर प्रदेश के अगोना नामक एक गांव में हुआ था। इनके पिता जो चंद्रबली शुक्ल, जो सरकारी नौकरी में थे, एक कानूनगो के पद पर थे, एक कानूनगो के पद पर ये थे। और शुक्ला जी की यानी शुक्ल जी की जो इनकी प्राथमिक शिक्षा जो है वो हमीरपुर नामक एक जिले के राठ तहसील के राठ कस्बे में हुआ था। राठ तहसील के एक राठ कस्बे में इनकी प्रारंभिक शिक्षा हुई थी। और पिताजी का तबादला, जो पिताजी का ट्रांसफर तबादला होने के कारण ये 1893 में 1893 में पिताजी के ट्रांसफर होने की वजह से ये मिर्जापुर आए। फिर यहाँ पर जो है जुबली स्कूल से इन्होंने मिडिल परीक्षा उत्तीर्ण की, मिडिल परीक्षा जो है इन्होंने उत्तीर्ण की थी। इसके बाद मिर्जापुर के ही लंदन मिशन स्कूल से सन 1901 में स्कूल फाइनल परीक्षा उत्तीर्ण की। इसके बाद मिर्जापुर में ही जो है, यहाँ पर देखिए मिर्जापुर में ही इन्होंने लंदन मिशन स्कूल जो थी, लंदन मिशन स्कूल से इन्होंने जो है फाइनल परीक्षा भी उत्तीर्ण की थी। शुक्ल जी पढ़ने लिखने में बहुत ज्यादा ही मेधावी थे, बुद्धिमान थे, फिर और कुशलग्रह बुद्धि थे। मिडिल परीक्षा उत्तीर्ण करते करते बहुत ही अच्छी अंग्रेजी सीख गए थे। मिडिल परीक्षा जो इन्होंने यहाँ पर मिर्जापुर में की थी, उसी यानी उत्तीर्ण उस परीक्षा को की थी, उसी वक्त ये एक अच्छी अंग्रेजी भी सीख चुके थे। फिर सिर्फ 16 वर्ष की अवस्था में, जब इनकी उम्र 16 साल की थी, उस वक्त स्कूल फाइनल की परीक्षा उत्तीर्ण करने के पहले ही इन्होंने एडिसन के एस्से ऑन इमेजिनेशन का कल्पना के आनंद नाम से हिंदी में अनुवाद कर डाला था, जब इनकी उम्र 16 साल की थी। और इन्होंने जो कि फाइनल की परीक्षा उत्तीर्ण करने के पहले ही एडिसन की जो, एडिसन का जो एस्से था, जिसका नाम ऑन इमेजिनेशन, ऑन इमेजिनेशन, इसका इन्होंने अनुवाद किया था। इन्होंने जो अनुवाद किया था उसका नाम था कल्पना के आनंद। कल्पना के आनंद के नाम से इन्होंने उसी उम्र में इसका अनुवाद किया था। फिर मिर्जापुर में बद्रीनारायण चौधरी प्रेम घन से आचार्य शुक्ल का साथ होने के कारण शुक्ल जी को हिंदी साहित्य की तात्कालीन गतिविधियों और साहित्य की जानकारी मिलती रहती थी। तो यहाँ पर जो इन्होंने इससे का ट्रांसलेट हिंदी में किया और जो है यहाँ पर इनकी जान पहचान बद्री नारायण चौधरी से हो गई थी। तो क्या है, जब इनको इनका साथ हो गया तभी हिंदी साहित्य की तात्कालीन गतिविधियों, हिंदी साहित्य की जो तात्कालीन गतिविधियां हैं, ये सारी जानकारी इनको इनसे मिलती रही। जिस स्कूल से शुक्ल जी ने स्कूल फाइनल की परीक्षा उत्तीर्ण की थी, उसी लंदन मिशन स्कूल में वे 1904 ईस्वी में ड्राइंग मास्टर नियुक्त हो गए थे। जिस स्कूल में शुक्ल जी ने स्कूल फाइनल की परीक्षा उत्तीर्ण की थी, उसी लंदन मिशन स्कूल में सन 1904 ईस्वी में ड्राइंग मास्टर, ड्राइंग मास्टर नियुक्त हो गए। शुक्ल जी के साहित्यिक जीवन की शुरुआत कविता लिखने से हुई। प्रेमधन जी की पत्रिका आनंद कादम्बिनी में उनकी पहली कविता सन 1896 ईस्वी में, सन अठारह सौ छियानवे, 1896 में भारत और बसंत प्रकाशित हुए। देखिए, जो 1904 ईस्वी में इन्होंने जिस स्कूल से फाइनल परीक्षा पास की थी, लंदन जो है London mission school, London mission school में ड्राइंग मास्टर बनकर वहां पर क्या है इन्होंने कार्य किया, वहां के मास्टर नियुक्त हुए। और क्या है वे शुक्ल जी के साहित्यिक जीवन की शुरुआत जो है वो कविता लिखने से हुई। इनकी जो कविता है, इनकी जो कविता है वो आनंद कादम्बिनी, आनंद कादम्बिनी में उनकी पहली कविता जो है 1800, यहाँ पर देखिए 1896 में, 1896 में इनकी पहली कविता जो है भारत और बसंत ये प्रकाशित हुई। उनकी पहली गद्य रचना भाषा का विस्तार जो 1899, 1899 ईस्वी में आनंद कादम्बिनी में ही छपी। इसके बाद जब इनकी कविता छपी, इसके बाद ये गद्य रचना भी रचने लगे। इनकी जो गद्य रचना है भाषा का विस्तार, ये 1899 में यानी 1899 में जो है आनंद कादम्बिनी, आनंद कादम्बिनी में ही छपी थी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के व्यक्तित्व एवं कृतित्व का विकास पूरी तरह से सन 1908 ईस्वी में काशी आने के बाद शुरू हुआ। इनका व्यक्तित्व और कृतित्व जो है काशी में आने के बाद इनका पूरी तरह से सन 1908 में जो है काशी आने के बाद शुरू हुआ। फिर शुक्ल जी 1908 ईस्वी में नागरी प्रचारणी सभा काशी में हिंदी शब्द सागर के सहायक संपादक के रूप में आए। फिर जो है 1908 में, 1908 में नागरी प्रचारणी सभा, जो नागरी प्रचारणी सभा है जो काशी में है, यहाँ पर हिंदी शब्द सागर के सहायक संपादक भी रह चुके थे, यानी सहायक संपादक के रूप में ये आए। इस कोश के संपादक थे बाबू श्याम सुंदर दास। इस कोश के जो संपादक थे वो थे बाबू श्याम सुंदर दास जी। तो श्याम सुंदर दास ने लिखा है कि कोश ने शुक्ल जी को बनाया और कोश को शुक्ल जी ने हिंदी शब्द सागर का कार्य जो है 1927 ईस्वी में समाप्त हुआ। यहाँ पर जो बाबू श्याम सुंदर दास जी है, वो कहते हैं कि कोश को जो है शुक्ल जी ने बनाया और शुक्ल जी को क्या है कोश ने बनाया। यहाँ पर देखिए वो बताते हैं कि शुक्ल जी को बनाया है कोश और कोश को जो है शुक्ल जी ने बनाया है। इस तरह से क्या है बाबू श्याम सुंदर दास जी जो हैं वो कहते हैं। Hindi शब्द सागर का कार्य 1927 में 1927 ईस्वी में समाप्त हुआ। इनकी एक लंबी भूमिका आचार्य शुक्ल ने तैयार की। यही भूमिका 1929 ईस्वी में Hindi साहित्य का इतिहास नाम से प्रकाशित हुई। जो यही भूमिका, जो कि इनकी एक लंबी भूमिका आचार्य शुक्ल जी ने तैयार की थी, जो इन्होंने एक लंबी भूमिका इनकी जो तैयार की थी वही जो है Hindi साहित्य का इतिहास नाम से प्रकाशित हुआ। इसी इसी बीच सन 1919 ईस्वी में, इसी बीच जो है सन 1919 में जो कि यहाँ पर मालविया जी मालविया जी के आग्रह से काशी हिंदू विश्वविद्यालय के Hindi जो विभाग में अध्यापन कार्य करना इन्होंने शुरू किया। फिर सन 1937 में 1937 में मृत्यु पर्यंत यही विश्वविद्यालय में अध्यक्ष बनकर ये काम करने लगे, विभाग अध्यक्ष बनकर काम करने लगे थे। तो इनकी मृत्यु तक इस यहीं पर काशी हिंदू विश्वविद्यालय में विभाग अध्यक्ष के रूप में ये काम कर रहे थे। Hindi साहित्य का इतिहास, जयासी ग्रंथावली, संपादित तुलसी ग्रंथावली, काव्य लमे, रहस्यवाद, रस मीमांसा आदि उनकी महत्वपूर्ण ग्रंथ है। ये सब इनकी ग्रंथ है। रहस्यवाद, काव्य लमे और मीमा रस मीमांसा, ये सब इनके ग्रंथ हैं। शुक्ल जी के सभी निबंध चिंतामणि के भाग एक, दो, तीन और चार में संकलित है। जो चिंतामणि जिसका नाम है, इनकी जो रचना का नाम, इसके एक, दो, तीन और चार भाग में संकलित है। फिर आचार्य शुक्ल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल Hindi के पहले व्यवस्थित प्रतिभा संपन्न आलोचक, इतिहासक एवं निबंधकार है।
ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो है Hindi साहित्य के एक क्या है, एक संपन्न आलोचक, पूरे संपन्न आलोचक, इतिहासकार एवं निबंधकार है। शुक्ल जी के जो निबंध है वस्तुनिष्ठा, वो तर्क, तर्कनिष्ठा यानी वस्तुन्मुखी तर्कनिष्ठा भाषा के अप्रतिम उदाहरण है। मल्लिया जी ने कहा है कि मूलतः ये भाववादी आचार्य है, एक मूलतः एक भाववादी आचार्य थे। और बताते हैं कि जो चिंतामणि में संकलित मनोविकार जो निबंध है, इससे ये बात जो है सिद्ध होती है। रामचंद्र शुक्ल एक भाववादी आचार्य थे, ये बात जो है इनके चिंतामणि के चिंतामणि जो रचना है इससे सिद्ध होती है। इस तरह से मलियज ने भी कहा है। जो आपके लिए पाठ है KRODH, इसमें आचार्य ने, आचार्य शुक्ल ने बताया कि KRODH जो है, KRODH से ही हर एक भावना उत्पन्न होती है, जैसे भय, दया और जो है लोभ, घृणा, ये सारी जो भावनाएं हैं वो KRODH से ही उत्पन्न होती है। इसको सिद्ध करते हुए इन्होंने इस निबंध को लिखा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने Hindi में निबंध लिखने को जिस ऊंचाई तक पहुंचाया वो अप्रतिमा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल Hindi जो निबंध है उसको बहुत ही ऊंचाई पर पहुंचाया है, जो कि एक अप्रतिम ऊंचाई तक Hindi निबंधों को इन्होंने पहुंचाया है। चिंतामणि के चार ड्राइंग में संकलित शुक्ल जी की निबंध में जो विविधता है वो उनके विस्तृत अध्ययन और चिंतन के उदाहरण, उनके विस्तृत अध्ययन और उनके चिंतन की उदाहरण है। परंतु शुक्ला जी के निबंधों की वास्तविक छटा तो उनके भाव और मनोविकार संबंधी निबंध में ही देखने को मिलती है। शुक्ला जी की जो क्या है भाव जो है, उनके जो भाव हैं और मनोविकार जो है, ये दोनों संबंधी निबंधों में, यानी मनोविकार संबंधी जो है क्या है निबंधों में ही देखने को यहाँ पर हमें मिलती है। चिंतामणि भाग एक में संकलित KRODH, लोभ, भय, घृणा, करुणा, ईर्ष्या, श्रद्धा और भक्ति, लोभ और प्रीति आदि मनोविकार संबंधी निबंध मनोविज्ञान आधारित विवेचन विश्लेषण नहीं है, बल्कि लोक अनुभव, मानवीय व्यवहारों की परख और भावुकता इन निबंधों की विशेषता है।
जो इनके निबंध है, चिंतामणि के जो भाग एक में जो भय है, भय, क्रोध, लोभ, भय, घृणा, करुणा, ईर्ष्या, श्रद्धा और भक्ति, लोभ, ये सब जो है प्रीति आदि मनोविकार जो है, मन के जो विकार हैं वो क्या है, ये संबंधी निबंध जो है मनोविज्ञान आधारित क्या है, विवेचन विश्लेषण नहीं है, बल्कि लोक अनुभव, जो इस संसार से जो अनुभव इनको हुआ उससे और मानवीय व्यवहार, जो मनुष्य किस प्रकार समाज में व्यवहार करता है उसका अनुभव जो है वो यहाँ पर परख और भावुकता, परख और भावुकता इन निबंधों की जो है विशेषता है। ये इनकी परख और भावुकता ही इन निबंधों की विशेषता है। दुख के चेतन या प्रत्यक्ष कारण से ही साक्षात्कार अथवा अनुमान से क्रोध उत्पन्न होता है। यहाँ पर शुक्ल जी कहते हैं कि दुख से ही, जो दुख है वो चेतन या अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष कारण से साक्षात्कार अथवा अनुमान से ही क्रोध उत्पन्न होता है, दुख से ही क्रोध उत्पन्न होता है। इस तरह से शुक्ल जी कहते हुए आगे कहते हैं कि दुख के कारण ही स्पष्ट धारणा के बिना क्रोध का उदय नहीं होता। दुख के बिना क्रोध जो है मनुष्य में आ ही नहीं सकता। पहले मनुष्य को दुख होता है, किसी बात का एक दर्द दुख होने के बाद जो है उसमें क्रोध उत्पन्न होता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए हम रात के अंधेरे में, यहाँ पर उदाहरण के तौर पर रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि रात के अंधेरे में जो आए दिन आया करते थे वही रास्ते से हम आ रहे हैं, तो क्या है बीच रास्ते पर जो क्या है ये एक पत्थर से टकरा कर टकरा गए, चोट आ गई, तो वहां से चलते हुए जब घर आते हैं, जब पता चलता है पत्नी से कि जो पड़ोसी के बच्चे शाम को वहां क्रिकेट खेल रहे थे उन्होंने ही ईंट छोड़ दी होगी, तो यहाँ पर जो चोट खाने का दुख था अब वो क्रोध में बदल जाता है। तो यहाँ पर सहज रूप से जो चोट लगी है उसे यानी उस चोट को क्या है वे सिर्फ एक दर्द की तरह सह रहे थे। जब इनको पता चला कि इनकी पत्नी से रास्ते में जो ईंट पड़ा था वो पड़ोसी के बच्चों ने रखा है, उस वक्त वो दुख जो है क्रोध में बदल जाता है।
फिर वे आगे कहते हैं कि वो क्या है, चोट की बात भूलकर पड़ोसी और उनके बच्चों को कोसने और गालियां देने लगते हैं। पड़ोसियों के बच्चों को कोसते और गालियां देने लगते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि दुख का जब तक प्रत्यक्ष अथवा स्पष्ट कारण नहीं पता चले तब तक वो क्रोध में परिवर्तित नहीं होता। जब दुख का प्रत्यक्ष और उसका कारण नहीं पता चलता तब तक वो दुख रहता है, तब तक वो दुख रहता है। जब इसका कारण पता चले उस वक्त दुख जो है वो क्रोध में बदल जाता है। इस तरह से शुक्ल जी कहते हैं। शुक्ल जी की क्रोध की दो कोटियां मानते हैं, एक परिष्कृत क्रोध और दूसरा है अपरिष्कृत क्रोध। शुक्ला जी क्रोध के दो कोटियां मानते हैं, दो कोटियां मानते हैं, एक परिष्कृत क्रोध, एक दूसरा जो है वो अपरिष्कृत क्रोध। शुक्ला जी अनाथ अबला का जो उदाहरण दिया है, फिर इस पाठ में एक अनाथ अबला का उदाहरण दिया है। एक अनाथ अबला पर जब कोई अत्याचार करता है उस वक्त दो भाव जो है मन में उत्पन्न होते हैं। एक भाव जो है वो अनाथ और अबला पर दया के रूप में आता है और दूसरा भाव जो कि जिस अबला पर अत्याचार हो रहा है, जो अत्याचारी है, उस पर क्रोध प्रकट होता है। उसका ही भाव जो है एक अलग से, यानी उसके मन में जो इस पर अत्याचार किया उस अत्याचारी के प्रति क्रोध उत्पन्न होता है और अबला पर दया की भावना उत्पन्न होती है। तो ये जो दया है और जो ये क्रोध है, अत्याचारी पर जो क्रोध आता है वो उत्तेजित होकर उसके दमन के लिए प्रस्तुत हो जाता है। तो उस क्रोध से जो है क्या है, उसे क्रोध आने के बाद वो उत्तेजित होकर वो बढ़कर जो है जो अत्याचारी है उसके नाश का एक कारण बन जाता है। इस परिष्कृत क्रोध के अंतर्गत ही करुणा का भाव जो है वो आता है। परिष्कृत क्रोध के अंतर्गत ही करुणा, दया का जो भाव है वो उत्पन्न होता है। जैसे कि क्या है, उस अबला पर जो अत्याचार हो रहा था उसे देखकर उस पर करुणा और दया आ जाती है। अत्याचारी जो अत्याचार करता है उसके दमन के लिए क्रोध ही कारण बनता है। ये भी क्या है, क्रोध का ही दूसरा रूप दया, करुणा है।
देखिए, फिर आगे वो कहते हैं कि इसी संदर्भ से शुक्ला जी क्रोध में भी एक सौंदर्य ढूंढ लेते हैं। तो इससे शुक्ल जी ने क्रोध में भी एक सौंदर्य जो है ढूंढ लिया है। यहाँ पर और एक उदाहरण देते हैं, जो वाल्मीकि ने महाग्रंथ की रचना की उसी को एक सौंदर्य यानी उस क्रोध में भी, उस क्रोध में भी सौंदर्य का प्रेरक बनता है। जो वाल्मीकि को जो क्रोध आया था वही क्या है, उनको एक महाकाव्य की रचना करने की प्रेरणा देते हैं। तो वो उसमें भी क्या है, शुक्ला जी एक सौंदर्य को ढूंढते हैं। तो फिर एक उदाहरण शुक्ला जी देते हैं, यानी फिर एक उदाहरण शुक्ल जी देते हैं। जब एक ब्राह्मण कुछ लकड़ियां डालकर चूल्हा जला रहे थे तो क्या है, बहुत उस पर क्या है, फूंक मारकर चूल्हा जलाने की जो चेष्टा कर रहे थे, चूल्हा नहीं जला और ब्राह्मण देवता को क्रोध आ गया और उसमें वो पानी डाल देते हैं। तो ये क्या है, ये भी क्रोध का एक रूप ही है। इसके साथ बता रहे हैं कि जो ब्राह्मण देवता क्रोध के कारण जिस चूल्हे में पानी डालते हैं वो उनकी शांति को भंग कर देता है। क्रोध जो है इंसान की शांति को भंग कर देता है। इसके ये भी शांति को भंग करने वाला क्रोध का ही एक रूप है। हिंसा का मूल प्रेरक जो है वो क्रोध ही है। यहाँ पर एक और एक उदाहरण देते हैं। शुक्ला जी कहते हैं कि, शुक्ल जी कहते हैं, यहाँ पर रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि जब इंसान यानी यहाँ पर जो शांति है उसे बनाकर रखता है, जब उसे किसी से दुख मिलता है तो उस वक्त वो दुख जो है क्रोध में बदल जाता है और वो क्या है, वो ही क्रोध क्या है उससे शांति को, उसकी शांति को भंग कर देता है। आगे वो और एक उदाहरण देते हैं। वो यहाँ पर वो बताते हैं कि जब अपने ही किसी रिश्तेदारों या अपने ही किसी मित्रों से अगर किसी को दुख मिले, उस वक्त वो दुख जो है क्रोध में बदल जाता है और वो अपना सर ही क्या है पटक लेता है। इंसान अपने क्रोध को अपने दोस्तों और मित्रों और संबंधियों और रिश्तेदारों पर नहीं प्रकट करता, बल्कि अपने आप पर, यानी अपने आप में ही उस क्रोध को क्या है, क्या है उस यानी उस दुख को सहन नहीं कर पाता, उस वक्त उस पर क्रोध जो है हावी हो जाता है, तो अपने आप को ही वो क्या है, अपने आप का ही सर जो है पटक लेता है।
तो यहाँ पर देखिए, वो क्रोध तो जाता रहता है अपने क्या है जो रिश्तेदारों पर और जो है अपने मित्रों पर, ये क्रोध उनका प्रकट नहीं होता, जाहिर नहीं होता, उसमें क्रोध का एक रूप जो है सहानुभूति वो उसमें आ जाती है। लेकिन अपने आप का सर जो उसने पटक लिया था, इसका दर्द उसे बाद में होता है। तो क्या है, इंसान को क्रोध जब आता है उसकी शांति को जो है भंग कर देता है और उसी को ही चोट पहुंचाता है। इसको भी रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है। क्रोध सभी मनोविकार में सर्वाधिक क्या है फुर्तीला होता है। क्रोध जो है सभी क्या है मनोविकारों में सर्वाधिक यानी फुर्तीला होता है, सर्वाधिक फुर्तीला होता है। इसका वेग सबसे तेज होता है, इसका जो वेग है, उसकी जो गति है वो बहुत ज्यादा ही तेज होती है, बहुत ज्यादा ही तेज होती है। यही कारण है कि धर्म, नीति और शिष्टाचार तीनों में क्रोध के निरोध का उपदेश पाया जाता है। तो क्या है, यहाँ पर शुक्ल जी कहते हैं कि यही कारण है, क्या है, यही जो कारण है मनोविकार का, इसीलिए धर्म, नीति और शिष्टाचार तीनों में क्रोध के निरोध का उपदेश पाया जाता है। मनुष्य सभ्य व्यवहार की प्रक्रिया में भी क्रोध को प्रकट होने से नियंत्रण करता है। मनुष्य सभ्य व्यवहार की जो क्या है प्रक्रिया है, जो एक प्रक्रिया है, इसमें क्रोध को प्रकट होने में नियंत्रण रखता है। जिस व्यक्ति के स्वभाव में क्रोध ने अपना स्थायी निवास बना लिया है, उसके बारे में शुक्ल जी यही वाक्य अत्यंत ही व्यंग्यात्मक और सार गंभीरता है। अधिक अभ्यास के कारण यदि कोई मनोविकार बहुत प्रबल पड़ जाता है तो वो अंत प्रकृति में अवस्था उत्पन्न कर मनुष्य को क्या है बचपन से मिलती जुलती अवस्था में ले जाकर पटक देता है। शुक्ला जी यहाँ पर कहते हैं कि मनुष्य के स्वभाव में अगर क्रोध जो है, क्रोध स्थायी निवास, हमेशा उसके क्रोध, क्रोध जो है उसके अंदर निवास कर लेता है, तो वो क्या है, वो उसके लिए क्या है शांति, उसकी जो शांति है, जो संयम है, उसे भंग करता रहता है। वो अत्यंत ही यानी इसी को यानी स्थायी निवास अगर कोई यानी किसी के मन में जो मनोविकार है यानी क्रोध अगर स्थायी निवास बना ले तो उस वक्त जो है उस पर अत्यंत प्रभाव पड़ता है।
तो इसके लिए व्यंगात्मक और सार गंभीरता है, व्यंगात्मक और सार गंभीरता है। अधिक अभ्यास के कारण यदि कोई मनोविकार बहुत प्रबल पड़ जाता है तो वह अंत प्रकृति में व्यवस्था उत्पन्न कर मनुष्य को बचपन में ले जाता है। और जो ये जो घर कर लेता है KRODH, इंसान को बचपन में ले जाकर पटक देता है। इस तरह से शुक्ल जी यहाँ पर कहते हैं। शुक्ल जी ये भी कहते हैं कि समाज में क्या है, रहने के लिए इंसान में KRODH होना चाहिए, लेकिन वो KRODH जो है, वो KRODH जो है घर नहीं बना लेना चाहिए। किसी मनुष्य के अंदर उसका घर निवास नहीं बना लेना चाहिए। यहाँ पर यह भी बताते हैं कि समाज में अगर KRODH ना हो तो मनुष्य के लिए क्या है, सब लोग उस पर क्या है कुछ ना कुछ व्यंग करके चले जाते हैं, तो उसका जीवन गुजारना बहुत ही मुश्किल है। मनुष्य में KRODH होना चाहिए सामाजिक जीवन में, लेकिन उस पर नियंत्रण रखने की एक क्षमता भी होनी चाहिए। KRODH से ही मनुष्य में अच्छे या बुरे गुण जो है विकसित होते हैं, इसीलिए इंसान को KRODH होना चाहिए सामाजिक जीवन के लिए, लेकिन उसमें नियंत्रण रखने की एक शक्ति भी इंसान में होनी चाहिए। वो क्या है, KRODH इंसान के अंदर निवास स्थान बना ले तो क्या है, इंसान का पतन होता है, उसी को हानि पहुंचती है। ये भी शुक्ला जी के निबंध से हमें पता चलता है। किसी कारणवश, किसी कारणवश KRODH को हम तत्काल अभिव्यक्त नहीं कर पाते या उनका क्रियान्वयन नहीं होता और हमारे अंदर KRODH के कारक तत्व के प्रति बदले की भावना विकसित हो जाती है, विकसित होती है। तो इसे, इसे KRODH का बैर में रूपांतरण कहा जाएगा। इसी अर्थ में बैर KRODH का आचार या मुरब्बा है। यहाँ पर जो बैर है, जो दुश्मनी है, इसके संबंधित शुक्ल जी कहते हैं कि जब कोई एक आदमी 20 या 25 आदमियों को लेकर किसी को मारना चाहता है और इस आदमी को पता है कि 20 और या 20 या 25 आदमी जो है क्या है इसे मारने के लिए बहुत ज्यादा ही इंतजार में है, उस वक्त ये अपने आप पर संयम ना रखे और KRODH के कारण जो है, KRODH के कारण अकेला ही चला जाए तो क्या है उसके मरने में कोई संदेह नहीं होगा।
उसके मर जाने में कम संदेह होगा, क्योंकि उसने कोई तैयारी नहीं की थी। उसे जबकि पता था कि उसका दुश्मन जो है 20-25 आदमियों के साथ उसे मारने के लिए तैयार है, उस वक्त उसे जो है कोई एक रक्षा के लिए कुछ ना कुछ आयोजन करना था, लेकिन वो क्रोध के मारे अकेले चला जाता है तो उसकी मृत्यु में क्या है संदेह कुछ कम रहता है, क्योंकि उसने अपने आप पर जो है संयम नहीं रखा और क्या है अकेला ही दुश्मन से लड़ने के लिए चला गया। 20-25 आदमी जो है उसे हानि पहुंचाते। तो ये जो है क्रोध आने के बाद जो विवेक होता है, सोचने समझने की जो शक्ति होती है इंसान में, वो जो है खत्म हो जाती है। और यहां पर फिर एक उदाहरण देते हैं। अगर कोई एक व्यक्ति, जैसे कि कोई एक व्यक्ति जो है किसी का दुश्मन है और उसने बहुत साल पहले उससे क्रोध दिलाया था, उसे दुख पहुंचाया था, और तभी के तभी उस क्या है जो दुख था उसका, उसके प्रति जो दुख उसे मिला था उसे भी दुख देता तो ये क्रोध कहलाता, गुस्सा कहलाता। वही व्यक्ति जो है तब तो उसने कुछ नहीं किया, कुछ सालों बाद जब वो व्यक्ति कहीं दिखाई देता है तो उसके साथ बदला लिया जाए तो यही बैर का रूप ले लेता है, यही बदले का रूप जो है क्रोध ले लेता है। तो क्रोधी बैर का एक रूप है। इस तरह से यहाँ पर कहें शुक्ला जी कहते हैं, बैर जो है तभी के तभी किसी से बदला लिया जाए दुख के लिए, यानी कोई दुख दे तभी के तभी वो उसे दुख पहुंचाया जाए तो ये क्रोध है। वही क्रोध जो है जब उसे दुख पहुंचता है उस वक्त उसके मन में विकार उत्पन्न होता है। कुछ समय या कुछ वर्ष के बाद अगर उससे बदला लिया जाए तो वही बैर बन जाता है। तो इस तरह से बैर के प्रति जो क्रोध छुपा होता है उसके बारे में शुक्ल कहते हैं। फिर आगे वे कहते हैं कि यहाँ पर क्रोध संचित करने से वो बैर में परिवर्तित हो जाता है। दुख पहुंचाने के साथ ही दुख दुखदाता को पीड़ित करे करने की प्रेरणा करने वाला मनोविकार क्रोध, और कुछ काल के बीत जाने के बाद अगर वो क्या है क्रोध जो है वो बैर में बदल जाता है, उसकी भावना जो है बैर में बदल जाती है। अतः क्रोध को संचित नहीं करना चाहिए। पशु और बच्चों में यदि क्रोध पैदा भी होता है तो वो थोड़े समय के बाद खत्म हो जाता है। क्रोध का बैर में रूपांतरण समाज के लिए ज्यादा हानिकारक है। तो यहाँ पर कहते हैं कि जब कोई पशु कोई प्राणी में और बच्चों में अगर KRODH उत्पन्न हो तो वो क्या है, थोड़े समय के बाद जो है वो खत्म हो जाता है। वहीं जो क्या है, एक आदमी में, एक मनुष्य में क्या है, एक मनुष्य में अगर वो KRODH जो है कुछ समय के बाद बैर का रूप धारण कर लेती है, बदले की, बदले का जो रूप धारण कर लेता है वो समाज के लिए बड़ा हानिकारक है। इसलिए बदले की भावना जो है मनुष्य को पतन तक ले जाती है, उसे पाप का हकदारी बनाती है। तो इसको भी यहाँ पर शुक्ल जी ने सिद्ध किया है। इस तरह से शुक्ल जी ने इसको भी अपने निबंध में बताया है। बैर की भावना जो है समाज के लिए हानिकारक है। पाठ आपका इतना ही था। अगली कक्षा में किसी और पाठ के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।